Hello Friends, आशा है आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं pulitzer award winners की लिस्ट को, यानी कि pulitzer award पाने वाले सभी जो विनर्स हैं, किस ईयर में उनको अवार्ड दिया गया, किस वर्क के लिए दिया गया और उनका नाम क्या था। हम ईयर वाइज पर ईयर डिस्कस करते चलेंगे कि किस ईयर में किस वर्क के लिए किस ऑथर को ये अवार्ड प्रोवाइड किया गया। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छी होने वाली है, यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि इस तरह के जो पूरे के पूरे लिस्ट है वो आपको बहुत कम जगह मिलने वाली है यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दें। और फ्रेंड्स, बताना चाहता हूं कि मैं लगभग 70 से अधिक वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि एम सी क्यूज़ फॉर्म के वीडियोस हैं। उनमें मैंने सभी British literature के, American literature के, साथ ही साथ non British literature, Indian literature, rhetoric and prosody, literary theory and criticism, इन सभी चैप्टर्स पे मैंने एम सी क्यूज़ के फॉर्म में क्वेश्चन आंसर अपलोड किया है, जिसको आप देखेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स थोड़ा सा ये बताना चाहेंगे कि pulitzer award जो है वो एक्सीलेंस इन न्यूज़पेपर जर्नलिस्ट, जो न्यूज़पेपर जर्नलिस्ट होते थे, जब वो अपने जर्नलिस्ट में एक्सीलेंस हासिल करते थे, सबसे अच्छा कुछ करते थे, तो उनको pulitzer award दिया जाता था। या फिर बात करें लिटरेरी अचीवमेंट्स की, जो लिटरेरी अचीवमेंट्स हासिल करते थे, जिनका literature बहुत अच्छा होता था, उनको दिया जाता था। म्यूज़िकल कंपोजिशन के लिए भी ये अवार्ड दिया जाता था। तो ये चीज़ें ठीक जानकारी में होनी चाहिए कि pulitzer award दिया क्यों जाता है। तो फिर तीन चीज़ें आप याद करें कि excellence in newspaper journalist, literary achievements and musical composition के लिए ये अवार्ड दिया जाता है, क्योंकि लिटरेरी अचीवमेंट्स की बात है, इसलिए हम लोगों को सभी pulitzer अवार्डीज़ को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने फ्रेंड्स इस वीडियो में इस तरह से, जैसे मैं यहाँ देखिए लिखा हूँ नाइनटीन हंड्रेड एंड टेंस, तो ये नाइनटीन टेंस के जो पूरे जो डिकेड हैं, उन सभी डिकेड्स में जिसको जिसको अवार्ड मिला है, मैंने एक पेज पर इतने ही लोगों को रखा है। जैसे नाइनटीन टेंस में यानी 1910वीं शताब्दी में पहला जो ये जो अवार्ड मिला था, वैसे तो ये अवार्ड देना शुरू हुआ था 1917 में, लेकिन जो है मेरे पास जो लिस्ट है वो 1918 से है। तो 1918 में पहला pulitzer award मिला, हिज फैमिली एक वर्क था, किसको मिला था? अर्नेस्ट पूल को। फ्रेंड्स ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और फर्स्ट pulitzer award winner कौन थे? अर्नेस्ट पूल थे। ये तो एग्ज़ाम में पूछा ही जा सकता है क्योंकि फर्स्ट, सेकंड और उसके बाद इंडियन अगर है तो उनको पूछा जाता है। ठीक फ्रेंड्स, तो इंडियन नहीं है तो ब्रिटिशर्स हैं या कुछ इंपॉर्टेंट जो रहेंगे उसको बीच-बीच में मैं बताते चलूँगा। चलिए दोस्तों, तो फिर अब हम देखते हैं कि फर्स्ट जो pulitzer award यानी कि 1918 में जिसको दिया गया वो थे अर्नेस्ट पूल। कौन थे? अर्नेस्ट पूल थे। उनके किस वर्क के लिए दिया गया? हिज फैमिली के लिए। यहाँ एक क्वेश्चन आपका तैयार हो गया, वैसे दो तीन हो गए होंगे कि pulitzer award क्यों दिया जाता है, तो फिर आप कह सकते हैं excellence in newspaper journalist, literary achievements या म्यूजिकल कंपोजिशन के लिए एक क्वेश्चन ये हो गया। या फिर ये पूछा जा सकता है कि first award, first Pulitzer award winners, who is the first Pulitzer award winners, चलिए बताइए। तो फिर आप बता सकते हैं कि अर्नेस्ट पूल जो हैं वो फर्स्ट pulitzer award winner हैं। इसके बाद ये क्वेश्चन आ सकता है कि उन्हें किस वर्क के लिए ये अवार्ड मिला था? हिज फैमिली के लिए मिला था। अर्नेस्ट पूल को हिज फैमिली के लिए मिला और किस ईयर में मिला? 1918 में मिला। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं और नेक्स्ट ईयर पे चलते हैं और 1919 में मिला था दी मैग्निफिसेंट एम्बर्सन्स के वर्क के लिए। किस वर्क के लिए? मैग्निफिसेंट एम्बर्सन्स वर्क के लिए मिला। किसको मिला? बाई बूथ टारकिंगटन को। किसको मिला? बाई बूथ टारकिंगटन, टारकिंगटन। तो ये दो थे जो 1910 के दशक में, 1910 के दशक में इन लोगों को मिला। दो लोग थे, एक थे अर्नेस्ट पूल और दूसरे थे बूथ टारकिंगटन। अर्नेस्ट पूल को हिज फैमिली के लिए और मैग्निफिसेंट एम्बरसन जो वर्क था बूथ टारकिंगटन का, उनको 1919 में ये वर्क दिया गया। चलिए फ्रेंड चलते हैं अब नेक्स्ट 1920s यानी 1920वीं शताब्दी पर। तो फ्रेंड्स अब 1920वीं शताब्दी पर आ चुके हैं। 1920 यानी 1920 में हम देखते हैं, यहाँ 1920 में नो अवार्ड गिवन, कोई अवार्ड नहीं दिया गया। इसके बाद 1921 में अवार्ड दिया गया एडिथ वार्टन को। किसको दिया गया? एडिथ वार्टन को दिया गया। किस वर्क के लिए? द एज ऑफ इनोसेंस के लिए। The age of innocence, the age of innocence के लिए एडिथ वार्टन को दिया गया 1921 में pulitzer prize. इसके बाद 1922 में किसको दिया गया? बूथ टारकिंगटन को एक बार फिर से दिया गया। किस वर्क के लिए? एलाइस एडम्स के लिए। चलिए तो लगे हाथ आप बता दीजिए कभी बूथ टारकिंगटन को जो 1919 में दिया गया था pulitzer prize, वो pulitzer award जो दिया गया था वो किस वर्क के लिए दिया गया था? वेरी गुड फ्रेंड्स, उनको दिया गया था दी मैग्निफिसेंट एम्बरसन्स वर्क के लिए। इसी तरह से आप याद करते रहें, मेमोराइज करते रहें। इस वीडियो में मैं इतनी बार क्वेश्चन पूछूंगा कि आपको इस वीडियो में ही ढेर सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे pulitzer prize से। तो 1922 में एलिस एडम वर्क के लिए बूथ टारकिंगटन को दूसरी बार pulitzer award मिला। इसके बाद 1923 में विला कैथर थी। कौन थे? विला कैथर। इनको मिला one of ours by Willa Cather. ये pulitzer award 1923 का वन ऑफ आवर्स को विला कैथर जी को दिया गया। और उसके बाद 1924 की बात करें तो दी एबल मैकलॉ मैकलॉलिन्स मैकलॉफिन्स ये जो वर्क था इस ये दिया गया मार्गरेट विल्सन को। किसे दिया गया? मार्गरेट विल्सन को दिया गया। और 1925 में इदना फर्बर थी। 1925 में सो बिग सो बिग वर्क के लिए ईदना फर्बर को pulitzer award दिया गया। फिर बात करते हैं 1926। 1926 में एरोस्मिथ एरोस्मिथ वर्क के लिए सिंक्लेयर लेविस को ये अवार्ड देने के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन उन्होंने डिक्लाइंड कर दिया था इस प्राइज़ को। ही हैज़ डिक्लाइंड प्राइज़, उन्होंने इस प्राइज़ को डिक्लाइन कर दिया। उसके बाद आता है 1927 और 1927 में अर्ली आटम एक वर्क था बाय लुइस ब्रोमफील्ड के द्वारा। किसके द्वारा? लुइस ब्रोमफील्ड के द्वारा अर्ली आटम लिखा गया था, जिस वर्क के लिए इनको 1927 में pulitzer award दिया गया। उसके बाद 1928 में the bridge of San Luis Rey, the bridge of San Luis Rey work था, इसके लिए दिया गया था थॉर्नटन वाइल्ड के लिए। किसको दिया गया? थॉर्नटन वाइल्ड को दिया गया। फिर 1929 में ये वर्क दिया गया, इस डिकेड का, 1920 के डिकेड का यह लास्ट pulitzer award था Scarlet Sister Mary, Scarlet Sister Mary Julia, ये वर्क दिया गया था किसको?
Scarlet Sister Mary by Julia Peter King को। ठीक फ्रेंड्स, तो जूलिया पीटर किंग को ये वर्क दिया गया था 1929 में। अब चलते हैं फ्रेंड्स 1930 के डिकेट में, यानी 1930 के दशक में चलते हैं। 1930s के डिकेट में आप शुरू करते हैं। 1930 में ये अवार्ड दिया गया friends laughing boy by Oliver La Farge को। 1930 laughing boy by Oliver La Farge को। फ्रेंड्स अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि मैंने जो है बुकर प्राइज़, pulitzer prize की वीडियो बन रही है, बुकर प्राइज़ का अपलोड हो चुका है और जितने भी प्राइजेज़ हैं जैसे पोएट लारीट की लिस्ट है, ये सब चीज़ें हमने अपलोड कर दी है। Timeline of history of English literature की वीडियो अपलोड कर दी है। तो इन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की मेरी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, तो आप literature नाम के प्लेलिस्ट में जाके उन सभी को देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं 1920 में laughing boy by Oliver La Farge को दिया गया। फिर 1931 में years of grace by Margaret Eyre Burns को दिया गया। ठीक फ्रेंड्स, 1931 में years of grace by Margaret Eyre Burns. 1932 में 1932 में दिया गया the God the good earth by Pearl S Buck. किसे दिया गया? The good earth by Pearl S Buck को। उसके बाद दिया गया 1933 में the store by Thomas Sigismund Stribling को। किसे? स्टोर, the store work के लिए बाई थॉमस सिगिसमंड स्ट्रिबलिंग को दिया गया। 1934 की बात करें, 1934 में लैम्ब इन his bosom किसने लिखा था ये? Caroline Miller. Lamb in his bosom work के लिए बाई कैरोलिन मिलर को pulitzer award दिया गया। कब दिया गया? 1934 में दिया गया। इसके बाद 1935 की बात करें, 1935 में now in नवंबर के लिए जोसेफाइन विंस्लो जॉनसन को pulitzer award दिया गया। किस ईयर में? 1935 में। 1935 में now in November work के लिए जोसेफाइन विंस्लो जॉनसन को दिया गया ये ये अवार्ड। इसके बाद pulitzer award दिया गया 1936 में Honey in the Horn by Harold L Davis, Honey in the Horn by Harold L Davis को दिया गया। फिर दिया गया 1937 में, 1937 में Gone with the Wind by Margaret Mitchell. ठीक friends, Gone with the Friend by Margaret Mitchell को दिया गया 1937 में। 1938 में ये वर्क दिया गया, ये अवार्ड दिया गया the late George a play by John Phillips Marquand, John Philip Marquand को ये वर्क दिया गया। और लास्ट 1939 दिया गया the Yearling by Marjorie Kinnan Rawlings को। 1930 के बाद फ्रेंड्स अब चलते हैं 1940 पर। 1940 में आ चुके हैं अब फ्रेंड्स। 1940 में सबसे पहला अवार्ड मिला the grapes of wrath work के लिए किसको? जॉन स्टेनबेक के लिए। ये इम्पोर्टेंट है, ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है और पिछले कुछ एग्ज़ाम्स में पूछे भी गए हैं। इस 1940 का जो अवार्ड मिला था जॉन स्टेनबेक को द ग्रेप्स ऑफ रेथ, ये पूछा गया है, इसलिए इसको याद करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो है ये फ्रेंड्स थोड़ा सा मिस्टेक बाय मिस्टेक लिखा गया होगा, ये 1941 है और 1941 में कोई अवार्ड नहीं दिया गया था। इसके बाद 1942 में in this our life by Ellen Glasgow, in this our life by Ellen Glasgow को ये वर्क दिया गया 1942 में। 1943 में Dragon's Teeth by Upton Sinclair को दिया गया। 1943 में Dragon's Teeth by Upton Sinclair को। इसके बाद 1944 में Journey in the Dark Martin Flavin को दिया गया। 1945 में a bell for Adonoo, a bell for Adonoo by John Hersey को दिया गया। फिर 1946 में नो अवार्ड गिवन। 1947 में all the King's Men by Cobert Penn Warren, all the King's Men King's Men by Cobert Penn Warren को दिया गया। इसके बाद 1948 में Tales of the South Pacific by James A माइचर्नर को दिया गया। फिर 1949 में Guard of Honour by James Gould Cozzens को, जेम्स गॉल्ड कॉजन को ये वर्क दिया गया था, ये प्राइज़ दिया गया था, ये अवार्ड दिया गया था। अब फ्रेंड चलते हैं नेक्स्ट ईयर पे, नेक्स्ट डिकेड। अब आ चुके हैं फ्रेंड 1950s पे, और 1950s में हम देखेंगे कि सबसे पहले 1950 में a way the way west by A B Guthrie J R इनको मिला था। किसको? A B Guthrie J R को। किस वर्क के लिए? The way west by A J Guthrie J R को। 1951 में the town by Conrad Richter को दिया गया। उसके बाद 1952 में the Caine Mutiny by Herman Wouk, Herman Wouk को 1951 में दिया गया। नाइनटीन फिफ्टी, सॉरी, 1952 में हरमन वॉक को दिया गया। 1953 में the old man and the sea Ernest Hemingway, ये तो पूछा जा चुका है कई बार इस वर्क से, इस राइटर से, इस ऑथर से और pulitzer award से ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको आप ज़रूर याद करें कि 1953 में किसको pulitzer prize दिया गया था? अर्नेस्ट हेमिंगवे को दिया गया था। किस वर्क के लिए दिया गया था? The old man and the sea के लिए। और उसके तुरंत बाद 1954 में नो अवार्ड वाज गिवन। 1955 में क्या हुआ? A fable by William Faulkner. 1955 में ये अवार्ड दिया गया ए फेबल, जो कि विलियम फॉकनर ने लिखा था, उस वर्क के लिए उनको दिया गया। और इसके बाद 1954, सॉरी, 1956 में, 1956 में वर, ये pulitzer award दिया गया था एंडरसन will, Anderson will को। किस एंडरसन will work था और मैक किनले कैंटर जो थे, मैक किनले कैंटर, उनको दिया गया था pulitzer award. 1957 में कोई अवार्ड नहीं मिला। इसमें, इस लिस्ट में फ्रेंड्स जो है एक जगह लिखा है कोई अवार्ड नहीं 1957 में, फिर वहाँ नीचे the voice at the back, back door, the voice at the back door इसी ईयर में मिला था एलिजाबेथ स्पेंसर को, नॉमिनेट किया गया था, नॉमिनेट किया था इनको the voice at back door by Elizabeth Spencer. और इसके बाद आते हैं 1958 पर। 1958 में मिला था किसे? जेम्स एजी को। पोस्थमस विन, ये मरने के बाद, मृत्यु पर्यंत, मरने के बाद इनको मिला। A death in the family James Agee को मिला था पोस्थमस। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पोस्थमस विन यानी पोस्थमस विनर कौन हुए थे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये अवार्ड इंपॉर्टेंट है कि 1958 में a death in the family by James Agee को पोस्थमस विनर बनाया गया था। और 1959 में the travels of Jemmy, the travels of Jamie McPheeters ये वर्क है, इसको लिखा था रॉबर्ट लुइस टेलर ने। रॉबर्ट लुइस टेलर ने इसको लिखा था, इसलिए ये जो है अवार्ड इनको दिया गया रॉबर्ट लुइस टेलर को 1959 में। अब चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट डिकेड में, 1960s पे फ्रेंड आ चुके हैं हम। 1960s में advice and consent, advice and consent के लिए एलन ड्रूरी को दिया गया। 1961 में दिया गया to kill a mockingbird Harper Lee. ये क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स। यहाँ जो ये क्रॉस लगे हुए हैं इन क्रॉस को इग्नोर करिएगा, इसका बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली किसी तरह से चेंज हो गया तो उसको आपको इग्नोर करना है। ये क्रॉस लगा इसका मतलब ये मत समझिएगा कि ये क्रॉस है तो ये गलत होगा। 1962 में the age of sadness by Edwin O'Connor को, 1962 में the age of sadness by Edwin O'Connor को। इसके बाद 1963 में द रिवर्स, 1963 में the rivers by William Faulkner posthumous win. ये देखिए विलियम फॉकनर को पोस्थमसली दिया गया था 1963 में द रिवर्स वर्क के लिए। इसके बाद 1964 में नो अवार्ड गिवन। फिर 1965 में the keepers of the house, the keepers of the house by Shirley Ann Grau को दिया गया था वर्क। इसके बाद 1966 में, 1966 में आप देख रहे हैं कि the collected stories of Katherine Anne Porter by Katherine Anne Porter के द्वारा लिखा गया था, इसके लिए इनको pulitzer award दिया गया। 1967 की बात करें तो the fixer by Bernard Malamud, Bernard Malamud को दिया गया। इसके बाद 1968, 1968 में फ्रेंड दिया गया the confession of Nat Turner. किसको? Confession of Nat Turner work के लिए दिया गया विलियम स्टायरोन के लिए। और 1969 में दिया गया हाउस मेड, 1969 में दिया गया Housemaid of Dawn by N Scott मोम मोमाडे के को दिया गया 1969 में ये वर्क ये दिया गया। अब चलते हैं नेक्स्ट डिकेड पर। 1970s, 1970s में किसको किसको दिया गया इसको अब हम देख लेते हैं। 1970s में फ्रेंड्स दिया गया, हाँ 1970s में वर्क दिया गया पहला the collected stories of Jean Stafford by Jean Stafford 1970 में इनको दिया गया। 1971 में नो अवार्ड गिवन। 1972 में angel of repose by Wallace Stegner, angel of repose by Wallace Stegner इनको दिया गया pulitzer award. 1973 में दिया गया the optimist daughter Eudora Welty को, यूरोडा वेल्टो वेल्टे को। 1974 में कोई अवार्ड नहीं दिया गया, नॉमिनेट किया गया था gravity's rainbow by Thomas Pynchon, Thomas Pynchon, ये जो है टी है, थॉमस पिंकन को दिया गया। इसके बाद 19 नॉमिनेट किया गया था, सॉरी 1975 में the killer angels by Michael Shaara, killer angels work के लिए माइकल सारा को 1975 में pulitzer award दिया गया। और 1976 में Humboldt's gift by Saul Bellow इनको दिया गया। फिर 1977 में नो अवार्ड गिवन और नॉमिनेट किया गया था the river runs through it by Norman MacLean और दूसरे थे roots by Alex Haley special Pulitzer prize. और उसके बाद आते हैं 1978 में elbow room by James Allan MacPherson, elbow rooms 1978 में। और 1979 में the stories of John Cheever by John Cheever को दिया गया था। अब चलते हैं 1980 पर। तो फ्रेंड्स 1980 टू 2020 यानी कि 1980 से लेकर 2020 तक की जो वीडियो अपलोड करूंगा वो नेक्स्ट पार्ट में, क्योंकि उसमें जो है वन ईयर में थ्री अवार्डीज़ हैं तो बहुत बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैंने ये डिसाइड किया 2020 यानी कि 1980 से लेकर 2020 तक की के जो अवार्डीज़ हैं उनकी मैं नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट टू में वीडियो लेकर आऊँगा। फ्रेंड्स अगर ये आपको अच्छी लग रही हो या फिर ये यूज़फुल लग रहा हो, अच्छा लगना दूसरी बात है, लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए पढ़ना, जैसे अच्छी से अच्छी किताबें भी अगर आपका पढ़ने का मूड नहीं है तो वो ठीक नहीं लगती, लेकिन इसका मतलब नहीं कि ठीक नहीं लगी तो किताब अच्छी नहीं है। किताब अच्छी होती है, इस वीडियो के फैक्ट अच्छे हैं तरीका जो भी हो, आप कुछ लोगों को अच्छा लगेगा, कुछ लोगों को कम अच्छा लग सकता है। तो जिन्हें अच्छा लग रहा हो, जिन्हें ठीक लग रहा हो, जिनको ये लग रहा हो कि ये यूज़फुल है यूट्यूब पर ये लिस्ट, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें फ्रेंड्स। और अभी तक अगर बेल नहीं दबाया तो बेल दबाएं, बेल की बटन को, और उसके बाद वीडियो को लाइक ज़रूर करें। फ्रेंड्स मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.